Rinki Rani recipe में आप सबका स्वागत है। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि बच्चे हरी सब्जियां नहीं खाना चाहते हैं और उनको हरी सब्जियां देना कितना ज़रूरी होता है, इसलिए आज हम बनाएंगे vegetable mix rawa idli, जो फटाफट तैयार होती है और खाने में भी उतनी ही टेस्टी होती है। बच्चे और बड़े बहुत शौक़ से खाते हैं। इस तरह की rawaidli बनाने के लिए आइए हम देखते हैं इस पूरे वीडियो को। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और उस पर कमेंट कीजिए। मेरे आगे आने वाली वीडियोज़ को देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिक्स veg rawa idli बनाने के लिए मैंने यहाँ पर दो कप रवा लिया और एक कप खट्टा दही लिया है, नमक स्वादानुसार और एक कप पानी। और इसमें जो मैं vegetable mix करूँगी उसमें है एक छोटा कैप्सिकम छोटा-छोटा काट के लिए है और धनिया के पत्तों को बारीक काट लिया है, कुछ गाजर लिए हैं उसे ग्रेट करके और बीन्स छोटे-छोटे काट लिए हैं, कुछ मटर के दाने लिए हैं और हरा प्याज सागा जो होता है उसे मैंने बारीक काट लिया। अगर ये नहीं मिलता है तो आप प्याज भी छोटा-छोटा काट कर ले सकते हैं। और कुछ हरी मिर्च को मैंने बारीक काट लिया है। और तेल है, ये तड़का के लिए भी है और इसी से हम ग्रीस भी करेंगे। और यहाँ पर तड़के के लिए हींग का यूज करेंगे, हींग लिए हैं और एक चम्मच राई है और कुछ कड़ी पत्ता, इसे मैंने साफ से धो करके लिया है और एक इनो का पाउच लिया है। एक मिक्सिंग बाउल में मैंने यहाँ पर दो कप सूजी डाला और एक कप खट्टा दही इसके साथ मिक्स कर लेंगे और इसे पानी डाल करके अच्छे से सूजी के साथ दही को मिक्स करेंगे और एक स्मूथ बैटर बनाएंगे। और पानी हम एक साथ नहीं डालेंगे, थोड़ा-थोड़ा पानी डालते जाएंगे और मिक्स करते जाएंगे। देखिए इस तरह से हम थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके दही और सूजी का बैटर बनाएंगे। देखिए एकदम स्मूथ बैटर बना हुआ है और बहुत पतला भी नहीं होगा और बहुत गाढ़ा भी नहीं होगा। अब इसमें मैं यहाँ पर कैप्सिकम डालूंगी और गाजर डालूंगी और थोड़ा सा गाजर मैं यहाँ पे गार्निशिंग के लिए बचा लूँगी। और हरी मिर्च अगर आप कम खाते हैं तो कम यूज करें, क्योंकि बच्चे हैं, अगर कम खाएंगे तो कम पड़ेगा और नहीं तो आप अपने टेस्ट अकॉर्डिंग ले सकते हैं। यहाँ पर बीन्स को मैंने बारीक काट के लिया है, इसे मैं पूरा इसमें ऐड कर दूँगी। और कुछ हरे मटर मैंने यहाँ पे यूज किए हैं, इसे भी यूज करेंगे हम, इसी में डाल देंगे। अगर आ, आप अपनी इच्छा अनुसार सब्जियां डाल सकते हैं। और यहाँ पर मैंने हरा प्याज साग डाला है, अगर अवेलेबल हो तो डालिए और नहीं तो प्याज को भी बारीक काट के आप डाल सकते हैं। और इसे भी मैंने बचा लिया है और कुछ धनिया के पत्तों को भी मैंने डाला और कुछ बचा लिया है, इसे मैं बाद में यूज करना बताऊंगी।
और इन सारी सब्जियों को इस बैटर के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए इस तरह से इसे हम खूब अच्छे से इस बैटर के साथ मिक्स करेंगे और चारों तरफ से सब्जियों को मिला लेंगे इस बैटर के साथ। देखिए कितना अच्छा इसका पेस्ट बना है इडली बनाने के लिए। और तड़का के लिए मैंने एक यहाँ पर तड़का के लिए चम्मच लिया है, बड़ा चम्मच, और इसमें एक चम्मच तेल डाले हैं और एक चम्मच राई यहाँ पर डालेंगे। और इसमें डालेंगे, जब राई तड़क जाएगा तब इसमें हम डालेंगे एक पिंच हींग। हींग डाल करके और इसमें मैंने कड़ी पत्ता डाल लिया है। और कड़ी पत्ता जब पक जाए तब इस तड़का को इसमें इस बैटर के साथ मिक्स कर देंगे। और इसे तड़का डालने से इडली का टेस्ट बहुत बढ़ जाता है और बहुत ही टेस्टी बनती है इडली। और ये हमारा बैटर थोड़ा गाढ़ा लग रहा है, अभी सूजी फूलेगा तो एकदम गाढ़ा हो जाएगा, इसलिए मैंने यहाँ पर थोड़ा सा पानी और डाल करके इसको बैटर को थोड़ा सा और पतला कर लिया है। देखिए बहुत पतला बैटर नहीं करेंगे और बहुत गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए। अभी जब हम इसको फूलने के लिए सूजी को ढक कर रखेंगे तो एकदम बैटर गाढ़ा हो जाएगा। और इस तरह से इस बैटर को ढक करके आधा घंटा के लिए रख देंगे, जिससे सूजी और दही अच्छे से फूल जाए। और बैटर हमारा फूल चुका है, आधा घंटा हो चुका है। देखिए कितना अच्छा बैटर बना हुआ है और एकदम परफेक्ट है। और इसमें हम डालेंगे स्वादानुसार नमक। नमक आप अपने टेस्ट अकॉर्डिंग ले सकते हैं। और इसमें फिर हम जो देखिए हमारा बैटर एकदम ठीक है। अगर गाढ़ा हो जाता है आपका बैटर तो आप थोड़ा सा पानी इसमें ऐड कर दीजिएगा। और अब इसके साथ मैं डालूँगी यहाँ पर इनो। इनो डाल देने से बहुत अच्छी इडली में जाली आती है और बहुत अच्छा सॉफ्ट बने इडली बनता है। और इस तरह से देखिए बैटर हमारे एकदम स्मूथ हो गया है। और यहाँ पर मैं एक बड़ा कुकर ली हूँ और उसमें एक गिलास पानी गर्म करने के लिए गैस पे चढ़ा दूँगी। अगर आपके पास इडली इडली स्टैंड है तो आप इडली स्टैंड का भी यूज कर सकते हैं। मैं यहाँ पर कुकर में आपको बना के दिखा रही हूँ। और इडली स्टैंड को जो है अब मैं यहाँ पर जो ऑयल बचा हुआ है उससे ग्रीस कर दूँगी। आप चाहें तो देसी घी का भी यूज कर सकते हैं या और भी कोई ऑयल यूज करना है तो आप कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर रिफाइंड ऑयल लिया है और ये जो बची हुई गाजर, प्याज और धनिया पत्ते हैं, इसे जो है मैं इस तरह से नीचे डाल करके ये इडली बाहर से देखने में बहुत अच्छी लगेगी। इस तरह से इसे हम गार्निश करके बनाएंगे तो यहाँ पर गाजर, प्याज साग और धनिया पत्ते डाल करके सारे ट्रे को, इडली स्टैंड को मैं यहाँ तैयार कर ली हूँ। और इसके बाद मैं इसमें देखिए मैंने सारे स्टैंड के तैयार कर लिया है गार्निशिंग के लिए। और फिर जो है इसमें इसको बैटर को डालेंगे और इसे ऐसे टैप कर देंगे जिसे बैटर जो है चारों तरफ अच्छे से फैल जाए। और अब जो है इसे मैं स्टैंड में लगाऊँगी इडली स्टैंड के एक एक प्लेट को इस तरह से प्लेट को लगा करके और मैं इसे जो है पानी खोल चुका है हमारा, देखिए कुकर में, और इसे जो है इसी स्टैंड को इस कुकर के बीच में मैं डालूँगी। आप देख रहे हैं कितना अच्छा से पानी खोल चुका है और इसे जो है ढक्कन बंद कर देंगे। गैस का फ्लेम हाई रखेंगे और 10 मिनट तक इसको के लिए गैस पे चढ़ाएँगे और सीटी निकाल देंगे। और देखिए हमारी इडली पक चुकी है। इसे मैं हाथ से छू कर दिखाऊँगी, एकदम चिपकी नहीं। और इसे एक चम्मच के सहारा से मैं सारे इडली को निकाल लूँगी। और ये बहुत अच्छे से, बहुत आराम से इडली निकल जाती है। देखिए आप चाहें तो चम्मच से निकालिए, आप चाहें तो चाकू से निकालिए। फिर मैं दूसरी बार बनाई हूँ, इसे मैं बिना गार्निश किए बनाई हूँ और इसे भी देखिए मैं आपको निकाल के दिखाऊँगी। बहुत आराम से, बहुत अच्छे से। ये थोड़ा इडली ठंडी हो जाए तब आप निकालिएगा, एकदम गरम गरम इडली नहीं निकालते, थोड़ा ठंडा होने से आराम से निकल जाता है। अगर गरम गरम निकालेंगे तो इडली टूट सकती है। देखिए कितनी आराम से, कितनी स्मूथनेस के साथ चम्मच से ये इडली निकल जाती है और कितनी अच्छी बन के तैयार हुई है इडली। आप देख रहे हैं कि कितनी सारी इडलियाँ मैंने बना ली हैं और एक बार मैंने पीछे से गार्निश करके बनाई है, देखिए, और एक सिंपल बनाई है। आप जैसा चाहें, आपकी जैसी इच्छा हो वैसे इडली बना सकते हैं। इसको नारियल की चटनी या धनिया की चटनी के साथ खा खाइए, बहुत टेस्टी लगता है और बच्चों को भी बहुत अच्छा लगता है और टेस्ट का तो इसका जवाब ही नहीं है। बच्चे सब्जियाँ नहीं खाना चाहते हैं, लेकिन इडली के साथ अगर डाल करके इसे बनाएं तो बच्चे बहुत प्रेम से इडली खाते हैं।